हेलो स्टूडेंट्स, देखिए हम पढ़ चुके थे क्वांटम मैकेनिक्स के अंदर क्लासिकल जो थ्योरी पर बेस्ड रूल थे, that means हमारे जो कुछ रूल थे, जैसे हमने ब्लैक बॉडी रेडिएशन के बारे में चर्चा की थी और ब्लैक बॉडी रेडिएशन के बारे में मैंने आपको बताया था कि ब्लैक बॉडी एक काले कलर का एक बॉडी होता है जिस पर अगर हम विकिरण डालें तो वो उतनी ही अच्छे से अब्जॉर्ब करता है और उतनी ही अच्छे से उन्हें अवशोषित, उन्हें उत्सर्जित भी कर देता है। ठीक है, तो उसकी जितनी भी रेडिएशन ब्लैक बॉडी से जो रेडिएशन उत्सर्जित या अवशोषित हो रही हैं उनके ऊपर दरअसल ये स्टडी चल रही है। तो कुछ रूल तो हमारे थे, कुछ लॉज ऐसे थे जो क्लासिकल थ्योरी पर आधारित हैं और कुछ लॉ ऐसे होंगे जो क्वांटम मैकेनिक्स पर आधारित हैं। ठीक है, तो हमने पढ़ लिया था किरचॉफ का लॉ, हमने पढ़ लिया था, हमने बात की थी वीन के डिस्प्लेसमेंट लॉ की, हमने बात की थी स्टीफन बोल्ट्जमान के लॉ की, हमने बात की थी बच्चों जो रेले एंड जीन्स का जो लॉ है उसके ऊपर भी हमने चर्चा की थी। अब जो हमारा लॉ है वो है प्लांक का विकिरण नियम, या इसे Planck Radiation Law कहते हैं या प्लांक्स हाइपोथेसिस कह सकते हो इसको। ठीक है, दरअसल ये क्वांटम जो मैकेनिक्स है उसके ऊपर आधारित है। हम कहते हैं कि प्लांक ने कृष्णिका विकिरणों से जो ऊर्जा अवशोषित होती थी या फिर वो उत्सर्जित होती थी, उस एनर्जी और लैम्बडा के बीच में उन्होंने क्या किया, एक संबंध स्थापित किया। और प्लांक ने बताया कि कृष्णिका जो ब्लैक बॉडी है उसमें ऊर्जा का वितरण के लिए ये सिद्धांत था जो वीन और रेले जीन्स के नियम के मध्य में था। इसके जो कैलकुलेशन करके जो वैल्यूज़ थी और ग्राफिकल जो वैल्यूज़ थी वो वीन और रेले के नियम के बीच में थी। ठीक है, यानी कि अब है इस नियम की डेफिनेशन, ये 1900 में दिया गया था, नाइन, नाइनटीन ज़ीरो ज़ीरो। इसका सबसे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये है, इसका जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है ऊर्जा क्वांटीकृत। तो मैंने सबसे ऊपर ही ऊपर इसे लिख रखा है कि ऊर्जा कैसी होती है, क्वांटीकृत, क्वांटाइज्ड फॉर्म में होती है। यानी कि ये शब्द इसी शब्द पे टिका हुआ है, प्लांक का विकिरण नियम। चलो बात करते हैं आगे।
हम सबसे पहले इसके बारे में आपको थोड़ा सा इतना लिखना है कि ये जीन्स और इसकी वैल्यूज़ के बीच में होता है, फिर बाद में लिखनी है इसकी डेफिनेशन। क्या है इसकी डेफिनेशन वो देखो आपको लिखनी है। कृष्णिका से उत्सर्जित ऊर्जा सतत नहीं होती बल्कि कैसी होती है, असतत होती है और ऊर्जा के बंडलों के रूप में होती है। ये ऊर्जा के बंडल क्या कहलाते हैं, फोटोन कहलाते हैं। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। देखो उत्सर्जित विकिरण हो सकती है या अवशोषित, दोनों की ही बातें यहाँ पर की गई है। तो मैंने यहाँ पे कहा है कि उत्सर्जित विकिरण, अब ये किसकी बात कर रहे हैं, हम कर रहे हैं ब्लैक बॉडी की बात कर रहे हैं, उसी की विकिरण की बात कर रहे हैं ब्लैक बॉडी की, उसी से जो अवशोषित हुई है, जो इमिट हुई हैं, उन दोनों पर ही हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो अब देखो प्लांक की डेफिनेशन थी कि ऊर्जा असतत होती है, क्वांटीकृत होती है, मतलब कि बंडलों की फॉर्म में ऊर्जा के पैकेट्स होते हैं, यानी कि ऊर्जा के बंडल होते हैं। ये बंडल क्या होते हैं, एक तरह से पूरी तरह से डिस्क्रीट अमाउंट, ये जो डिस्क्रीट मतलब असतत रूप से जो ये अमाउंट है ना, ये जुड़ा हुआ होता है प्रत्येक किससे, फोटोन से, उसे हम क्वांटम की फॉर्म कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं, क्वांटम की फॉर्म। जैसे कि आपने देखा होगा कि ई बराबर एच न्यू होता है, फिर टू एच न्यू, फिर थ्री एच न्यू, मतलब ये है कि इसके साथ जो एसोसिएटेड वैल्यू है ये इसका क्या कहलाती है, क्वांटम कहलाती है। फोटोन की ऊर्जा आवृत्ति पर निर्भर करती है। आवृत्ति किसकी, रेडिएशन की आवृत्ति पर निर्भर करती है। That means photon की जो एनर्जी है वो फ्रिक्वेंसी पर निर्भर करती है और फ्रिक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, समानुपाती होती है। तो हमने ये कह दिया कि ई समानुपाती क्या होता है, न्यू। न्यू क्या है यहाँ पर, आवृत्ति या फ्रीक्वेंसी है। इस तरह से कांस्टेंट का साइन लगा लगाते हैं हम, यानी कि इस प्रोपोर्शनल का ये जो साइन है इसे हटाकर कांस्टेंट बराबर का साइन जब लगाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है। यहाँ पर कांस्टेंट ले लिया गया एच। एच का किसका कांस्टेंट है ये एच, ये होता है प्लांक का कांस्टेंट, जिसका मान होता है छः पॉइंट छः दो पाँच दस की घात माइनस चौंतीस joule into second. We know that, हम यह भी जानते हैं कि जो आवृत्ति है वो सी अपॉन लैम्बडा होती है। तो यहाँ से हम सी अपॉन लैम्बडा न्यू की वैल्यू भी हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, पुट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये वाला समीकरण हमारा बन जाता है। सी क्या है, प्रकाश का वेग किसमें, वायु के अंदर, तीन इंटू दस की घात आठ मीटर पर सेकंड होता है प्रकाश का वेग। ठीक है, आगे अगर हम देखें तो ये होता है एच सी अपॉन लैम्बडा, है ना, अगली समीकरण हमारी आएगी। अब हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या कह रहा है कि अगला पोस्टुलेट, देखो कुछ जो नियम सिद्धांत कायदे कायदे कानून इन लोगों ने देखे हुए होते हैं, इन पर जब ये स्टडी करते हैं तो उनको ये बिंदुओं में नोटिस करते हैं, तो उन नोटिस को ही यहाँ पर ये एरो लगा के मैंने लिखा हुआ है, पहला, दूसरा, तीसरा, है ना, और ये फोर्थ, ऐसे ही फिफ्थ भी आ जाएगा। तो ये सारे जो निष्कर्ष हैं, ये सारी जो बातें हैं, इनके आधार पर प्लांक ने एक इक्वेशन दी। इसी इक्वेशन के हम बारे में चर्चा करेंगे। तो हम कह रहे हैं कि ब्लैक बॉडी की ऊर्जा कैसी होती है, क्वांटीकृत, अंडरलाइन कर लेना बच्चों, कॉपी में नोट कर लेना, इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है प्लांक का जो रेडिएशन लॉ है उसके अंदर। अर्थात ऊर्जा का उत्सर्जन हो या फिर उसका अवशोषण हो, एक क्वांटम अथवा उसके पूर्ण गुणज के रूप में होता है, जैसे कि एच न्यू एक इसका एन मतलब दो तीन ऐसे इस तरह से एन मल्टीप्लाई एन तक वहाँ पर मल्टीप्लाई हो सकता है, यानी कि इसका पूर्ण गुणित ही हो सकता है ये इस तरह से। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। कृष्णिका के द्वारा अवशोषित या अवशोषित विकिरणों की आवृत्ति तथा ऊर्जा में जो संबंध बताया था वो उपरोक्त जो पोस्टुलेट्स हैं, ये चार पांच बातें जो मैंने ऊपर आपको लिखी हुई हैं, तो आप ये भी लिख सकते हो कि उपरोक्त पोस्टुलेट या अभिग्रहित या नियमों के आधार पर प्लांक ने एक समीकरण दिया जो निम्नलिखित हैं। प्लांक ने दिया ई लैम्बडा बराबर आठ pi H C upon lambda की पावर कितनी, पाँच, और ब्रैकेट में वन अपॉन ई की power H C upon lambda K T minus one, यहाँ पर ई की पावर में है ये, ठीक है, और ये माइनस वन है। तो इस समीकरण को क्या कहा जाता है, प्लांक का समीकरण कहा जाता है, जो क्वांटम थ्योरी के सिद्धांत, क्वांटम थ्योरी पर आधारित है। सीधी सीधी सी बात है, ऊर्जा कैसे होती है, बंडलों के रूप में होती है, पैकेट के रूप में होती है। चलो आगे ये समीकरण आपको ध्यान रखना है, इस समीकरण से आपको आगे भी कुछ वैल्यूज़ को निकालना। समीकरण तीन यह स्पष्ट करता है कि वीन और रेले जीन्स के नियम और प्लांक के नियमों में घनिष्ठ संबंध होता है। यदि लैम्बडा का मान कितना हो बच्चों, छोटा हो यानी कि निम्न हो, तो देखो इस समीकरण से देखो, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो लैम्बडा कम होगी, तो कम वैल्यू का भाग अगर हम बड़ी चीज़ में देते हैं तो ये पूरी वैल्यू तो ज़्यादा ही आएगी ना।
इस वजह से, इस वजह से देखो अगर इसका मान क्या है, लैम्बडा का मान छोटा है तो ये वाली वैल्यू क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, एक से ज़्यादा हो जाती है ये पूरी वाली वैल्यू, ठीक है। जब ये एक से ज़्यादा होती है, एक से ज़्यादा होती है तो इस वन को हम नेग्लेक्ट मान लेते हैं, इसको नगण्य मानकर छोड़ देते हैं। तो नगण्य मानकर जब इसको हमने छोड़ दिया तो ये अब बचा हमारे पास कितना, देखो one upon H C lambda K T. अब इसको अगर हम ऊपर ले जाते हैं, इसको अगर ऊपर ले जाते हैं तो ये माइनस में आता है। यही नियम होता है वीन का, जब उसे हम सॉल्व करते थे वहाँ पर तो ये नियम निकल के आता था, इतना मान वीन का होता है। तो हम यूँ कह सकते हैं बच्चों कि अतः जो उपरोक्त समीकरण है, समीकरण तीन किसका रूप धारण कर लेती है, अगर छोटी लैम्बडा है तो यह वीर्ण की, वीन की समीकरण का रूप धारण कर लेती है, अगर शर्त क्या है, लैम्बडा अगर निम्न हो, लैम्बडा अगर छोटी हो, तो ये मान कितना हो जाता है, एक से ज़्यादा हो जाता है। एक से जब ये बहुत ज़्यादा हो जाता है तो इस वन को हम क्या कर देते हैं, यहाँ पर माइनस वन को निगलेक्ट करके छोड़ देते हैं और फिर इसे हम ऊपर ले जाते हैं तो इसकी पावर पहले नीचे तो पॉजिटिव में थी, ऊपर जैसे ही जाएगी तो ये नेगेटिव माइनस एक्सपोनेंशियल पावर में ये ऐसे आएगी। यदि लैम्बडा का मान उच्च हो, यानी कि बड़ी लैम्बडा हो, तरंग दैर्ध्य का मान उच्च हो तो इसका मान देखो, बड़ी चीज़ का छोटी चीज़ में जब भाग देते हैं ना तो उसका वैल्यू पूरी का कम आता है। तो इसे कुछ एक्सपोनेंशियल विस्तार के रूप में हम क्या कर सकते हैं, समझा सकते हैं। मैथमेटिक्स में एक फॉर्मूला होता है बच्चों, ई की पावर एक्स को हम ऐसे करते हैं, one plus x upon one का फैक्टोरियल प्लस एक्स की पावर दो, दो का फैक्टोरियल प्लस एक्स की पावर तीन, थ्री का फैक्टोरियल, ये ऐसे है और इसके नीचे क्या है, बिंदी, तो इसे फैक्टोरियल बोलते हैं। तो अब हम यहाँ हमें ज़्यादा उच्च मानों को हमने क्या कर दिया, उच्च घातों वाले मानों को हमने क्या कर दिया, मतलब यहाँ तक हमने नगण्य मान लिया। और आप कह रहे होगे कि भाई ये जो है, अब देखो अगर मैं यूँ कहूँ कि ई की पावर एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन प्लस, देखो फैक्टोरियल का मतलब है कि जो जैसे घात वन है, है ना, पावर वन है तो वन, तो नीचे क्या आ जाएगा एक्स अपॉन वन, है ना, तो ये क्या हो जाएगा वन प्लस एक्स ही तो हो जाएगा। तो यानी कि उच्च घातों को जब हमने नेग्लेक्ट मान लिया तो इसका मतलब अब इसको हम सॉल्व करें, ये देखो इसी के सिमिलर है, ये इसी के सिमिलर है, देखो H C upon lambda, E की power H C upon lambda, तो ये वाला दरअसल हम ये वाला सॉल्व करना चाह रहे हैं, यहाँ से ये वाली जो वैल्यू है ना, ये वाली, ये वाली वैल्यू सॉल्व करना हम चाह रहे हैं यहाँ पर। तो देखो नीचे देखो लैम्बडा अगर बड़ी है तो ये तो मैथमेटिकल फॉर्मूला ये अप्लाई करना है, इसको तो चाहे आप पेपर में आंसर के अंदर लिखो चाहे मत लिखो, मैंने समझाने के लिए आपको लिखा है इस वाले पार्ट को, ठीक है। बस इतना कह देना कि मैथमेटिकल चूँकि इसका मतलब ये होता है।
ठीक है, चलो अब देखो इसी विधि से हम इसे सॉल्व करते हैं, जो हमारा ये मेथड है। ई की power H C upon lambda को एक्सपोनेंशियल थ्योरम के विस्तार के रूप में हम लिखें तो ई की power H C upon lambda K T, तो वन प्लस, देखो वन प्लस ये हो गया एक्स, यानी कि इसका फैक्टोरियल लिख देती मैं, उच्च मानों को हमने क्या कर दिया यहाँ पर नगण्य मान दिया, तो सबको मैंने डैश डैश करके छोड़ दिया है, नगण्य मान के पीछे वाले को सिर्फ एक मान ले लिया। तो जो ये एक मान बचा है हमारा, तो हम कहते हैं समीकरण पाँच में, समीकरण पाँच से मान को समीकरण चार में पुट कर देते हैं। समीकरण किसमें पुट कर देते हैं, देखो चार में। और समीकरण चार कौन सी है, समीकरण तीन में पुट करना है, ठीक है, किसमें पुट करना है, समीकरण तीन में, समीकरण तीन में, इसे ठीक कर लें बच्चों, है ना। समीकरण तीन में मान को हमको क्या करना है, पुट करना है, ठीक है। ये हो गया, इसे मैं थोड़ा सा लिख देती हूँ दूसरे पेन से। समीकरण तीन में मान को रखना है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। अब जैसे ही हमने समीकरण तीन में रखा, ये वाला मान देखो नीचे वाला, ये वाला रख दिया, वन प्लस क्या आया इसका सीधा सीधा मान यही आया था, ये हमने यहाँ पर रख दिया। तो जब यहाँ पर इसको रखा तो ये प्लस वन से ये माइनस वन कैंसिल हो गया, ठीक है। प्लस वन से क्या हो गया, ये माइनस वन कैंसिल आउट हो गया। और जैसे ही ये कैंसिल आउट हुआ है, जैसे ही ये कैंसिल आउट हुआ है तो देखो, देखो बच्चों, हाँ, आगे, हम्म, अब देखो ई लैम्बडा की वैल्यू कितनी आ गई, ये कट गया, नीचे वाली जो वैल्यू वो ऊपर चली गई है ना, लैम्बडा के टी ऊपर चली गई। अब एच सी से एच सी कैंसिल कर दो, ले एक लैम्बडा से ऊपर वाला एक लैम्बडा, तो ये क्या बच गया, ई लैम्बडा आठ पाई के टी अपॉन में लैम्बडा की पावर कितनी, फोर। यही तो रेले जीन्स का समीकरण था जब हमने पढ़ा था, रेले जीन का समीकरण क्या था, यही था। तो हम यूँ कह सकते हैं कि यह समीकरण रेले जीन समीकरण का रूप धारण कर लेती है। इसे समझाने के लिए ऊर्जा की तरंग दैर्ध्य और ऊर्जा के मध्य क्या किया गया, एक ग्राफ भी प्लॉट किया गया। देखो ये तो है एक्स एक्सिस पर क्या है, लैम्बडा, क्या है एक्स एक्सिस पर यहाँ पर लैम्बडा होती है, ठीक है, ये वाली लैम्बडा, ये है ऊर्जा। तो अगर इसमें हम ग्राफ प्लॉट करते हैं तो ये क्या होता है, देखो ये बीच वाली जो है ना, ये बीच वाली लाइन, ये तो मैक्स प्लांक का जो नियम है उसको दर्शाती है। इससे छोटी तरंग दैर्ध्य है जो ये वीन का विस्थापन नियम, और इससे जो बड़ी तरंग दैर्ध्य है वो रेले जीन्स का नियम जो है उसको प्रदर्शित करती है। क्योंकि हम जानते हैं कि वीन का जो विस्थापन नियम है वो छोटी तरंग दैर्ध्य के लिए यानी कि निम्न तरंग दैर्ध्य के लिए लागू होता है, जबकि रेले जीन्स का जो नियम है वो बड़ी तरंग दैर्ध्य के लिए क्या होता है, लागू होता है। तो आप इसे इस तरह से देखें और ये पूरा का पूरा जो नोट्स है ये क्या करना है आपको अपनी कॉपी में नोट करना है, इसे दो तीन बार याद कर लेना है, बस इतने में आपका काम हो जाएगा। ये फुल इस, इससे, इसमें से, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा क्योंकि इसमें मैंने वो सारी कंटेंट इसमें डाला हुआ है जो एक अच्छे नोट्स के लिए ज़रूरत होती है। मैंने इसको बहुत अच्छे से डिज़ाइन किया है और बहुत अच्छा ये आंसर आपका होगा, ठीक है। तो thank you so much बच्चों, ऐसे लगातार पढ़ते रहो। आपके लिए मैं हर संभव हेल्प करूँगी। क्वांटम केमिस्ट्री को मैं पूरा पढ़ाऊँगी, पूरी फिज़िकल केमिस्ट्री, पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री सब यहाँ पर आपको मिलेगा। बस थोड़ा सा टाइम चाहिए मुझे, मैं रोज़ आपके लिए कुछ ना कुछ नया लेके आती हूँ। आप पढ़ते रहिए, आप अच्छी अच्छी परसेंटेज बनाते रहिए। So thank you so much students.